हेलो चेंपियन्स कैसे हैं आप सभी आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होगे और दोस्तों जैसा कि मैंने आप सभी को बोला गया है कि SSC GD 2022 के लिए हम आपके लिए जी और 80 स्रीज चला रहे हैं और इस स्रीज में आज हम पढ़ने वाले हैं मैप का टोपिक टाइम ए बड़ा है आज मैं आपको वो किश्यंस करवाने वाला हूँ जो आपके SSC GD के पेपर में आते हैं जिस टाइप के किश्यंस आपके पेपर में पूछे जाते हैं उस उस टाइप की किश्यंस यहां पर हम करने वाले हैं दोस्तों ऐसा होने वाला है हो सकता है किश्यंस की ले इन टाइप को बहुत अच्छे से पढ़ाओगा जैसे लिखा हुआ है कि इससे बार कुछ नहीं आएगा मैं आपको जी ओ एटी श्रीज के तहर्त जो भी करवाने वाला हूं वो सारी चीजे आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाली है तो वीडियो को पूरा जरूर देखना अगर देख रहे हो तो और अगर नहीं देख रहे हैं तो अभी छोड़ के चले जाना क्यों क्यों कि एक भी किश्चन से अगर छोड़ोगे एक भी टाइप अगर चोड़ोगे और वो पेपर में आ गई भ टैट में से 40 में से 40 score करने का उसको अचीव करवाने के लिए हम जो भी मेहनत कर सकते हैं अपनी सारी मेहनत हम कर रहे होंगे तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं किश्यंस से और किश्यंस मैंने आपको काफी बार करवाई हुए है पहले भी बस आपको सोल करना है और मैं आपको सोल करना सिखा रहा हूँगा जिसको नहीं आता पहली टाइप है जो आपके पेपर में कोई कर देगा लेकिन हम वो टाइप लेका है जो पेपर में आएगी और आपको आनी चाहिए पहला किशन देखिए अपनी स्क्रीन पर क्या है कि बी और सी एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं C और A आठ दिन में कर सकते हैं, तीनों मिलकर 6 दिन में कर सकते हैं, तो A और B मिलकर उसे कितने दिन में पूरा कर सकेंगे, अगर आपने किश्चन्स देखा होगा, प्रिवेस एर पेपर देखा होगा, तो आपको पता होगा, ये टाइप आपके पेपर में आती है, चलो इसको सोल कैसे करते हैं पता सभी को है सोल करने की कोशिश करो आपका आंसो निकल जाता है तो मुझसे पहले कमेंट कर दे रहा क्योंकि यहां पर देखिए दोस्तों स्पीड भी मैटर करती है मैं आपको स्पीड बढ़ाने वाली अपनी क्लास भी लेक्के आऊँगा वो भी देखना सब कुछ करवाए जाएगा सबसे पहले देखू क्या है कि B प्लस C है वो कितने दिन में काम करता है 12 दिन में उसके बाद बोला C प्लस A कितने दिन में काम करता है 8 दिन में उसके बाद बोला तीनों मिलकर यानि A प्लस B प्लस C तीनों मिलकर हो गया कितने दिन में काम करते ह अब अपना basic funda क्या है? इन सभी का हम LCM लेते हैं और वो कितना हो जाएगा? आपका 24 आजाएगा. इसको करोगे भाग 2, इसको करोगे 3, और इसको करोगे 4. यानि कि तीनों की काम करने की छमता चार है, इन दो की छमता तीन है, इन दो की छमता दो है, क्या ये बात सभी को समझ में आ गई, इतनी बात सभी को समझ में आ गई, अब पूछा क्या गया है, हम उस पे फोकस करते हैं, हमसे पूछा गया है कि A और B मिलकर उसे कितने दिन में पूरा करेंगे तो इसका मतलब हमें a plus b का बताना है तो अगर हमें a plus b की capacity पता चल जाए यह निकि a की काम करने की छमता पता चल जाए और b की काम करने की छमता पता चल जाए दोलों को जोड़कर क्या हम बता नहीं सकते कि जो यह 24 निकला है जो क्या निकलता है आपका total work या जिसको हम क्या बोलते हैं उसी को हम कुल कारिया भी बोलते हैं तो क्या नहीं निकाल सकते हैं तीनों की में से अगर c और a की घटा दे देखिए भाई एक b c की है इसमें से a और c की घटा देंगे तो b की पता चल जाएगी तीनों की चार है उसमें a और c की घटा दे तीन तो ठोबी की कितनی आ जाएगी एक आ जाएगी तो बी की हमें एक यहाँ पर लिख दिन हमी Bil at पता चल जाएगी तो तीनों की से 2 इसे स्फबल यहां से Изब्स करने की जह GPA कितनी आ गई तीज अब यहीं बतारा है कि ए और पी मिल तो कितने दिन का समय लगने वाला है, आट दिन का समय लगने वाला है, option number 3 यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही answer हो जाएगा, अगर आप sol करोगे, बहुत कम समय लगेगा, आप सभी को पता है, लेकिन समझा रहा हूँ, ताकि एक भी बच्चा न छूटे, तो कि ऐसा था, वो आय जाना है, जिसको अभी तक कुछ नहीं पता, उसको भी बताना है, कि यह किशन्स पेपर में आता है, और पेपर में आएगा, तो ऐसे sol करना है, चले अगले किशन्स पे चलते हैं, देखे, पहले मैं आपको बदाता हूँ, SSE का फंडा होता है, पहले CGL में पूछती है, फि काम हो सकता है, ठीक है, बस समझ लो, पिपर में आएगी टाइप, देखो क्या है, यह वाला देखो, MDS वाला है, MDS सबसे आसान होता है, क्या है, कि साथ वेक्ती, साथ दिनों तक, परति दिन साथ घंटे कारे करते हूए, साथ यूनिट करते हैं, तो पांच वेक्ती, अंडा क्या है, सबसे आसान, MDS मसाले से याद करवाया हुआ है, मैंने, क्या है, मैं, दे, हवर, और बटे में, डवलू, यह पहले का हो गया, दूसरे का, या वन वन लिख लो, दूसरे में टूटू लिख लो, MDS बटे डवलू, डवलू का मतलब होता है, वर्क, यानि उन इतनी दी हुई, उसको हम छोड़ देते हैं, और अगर दी हुई होती है, तो उसको लिख लेते हैं, इसमें क्या है, साथ रेक्ती, तो सबसे पहले हम लिखेंगे साथ, ठीक है, उसके बाद साथ दिन, दिन कितने दियेगा, साथ, उसके बाद साथ घंटे, घंटे भी दिये वह चलना है वरना problem हो जाएगी उसके बाद देखे क्या है दूसरे वाला 5 वक्ति M कितना है 5 कितने दिन है 5 दिन उसके बाद क्या गंटे दिये हुए तो गंटे भी उपर आ जाएंगे और हमसे पूछा क्या कितने unit काम करते हैं तो यानि आपको W2 निकालना है क्या होगा बात बाद को एक बाद को नोट करें यहाँ पर examiner कैसे घुमाता है वह आपको बताते हुए चलूँगा कि यहाँ पर देखे 5 वक्ति 5 दिन दे देता और पूछता कितने घंटे कारे करके 5 उनिट काम करेंगे तो यहाँ पर यह पूछ सकता है आपसे यह पूछ सकता है कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है जो भी पूछा जाएगा उसके स्थान पर उसको लिख देंगे अपना अंसर निकलेगा यह क्या होता है तो उपर से यह कट जाएगा इधर से कितना बच गया इधर से बच गया यह डबलू टू उपर चला गया ठीक है इसको ऐसे लिख लेते हैं डबलू टू इधर कितना बचा हुआ है 25 125 पाज उना पाज 25 और 25 पंजे 125 और ये कितना आ जाएगा नीचे आ जाएगा साथ साथ 49 डबलू टू का मान कितना आ गया 125 बटे 49 किस में है option नंबर दो में है तो option नंबर दो क्या हो जाएगा इसका correct answer हो जाएगा क्या बात सभी को स समझ में आगी क्योंकि इसके लिए simple भंडा बताया हुआ है कि अगर बराबर देखे इसके लिए क्या बताया है जिसको नहीं पता कि बराबर के तरफ अगर ऊपर से जाएगा तो नीचे चला जाएगा और नीचे से आएगा ऊपर आ जाएगा अगर जो साइड हम change करते हैं प्लस वाला है बराबर के दूसरी तरफ जाएगा माइनस वाला बन जाएगा माइनस वाला बराबर के दूसरी तरफ जाएगा प्लस वाला बन जाएगा यानि अपने sign change कर लेता है इस बात का भी जहां रखना तो यह याद हो गया ना mdh असली मसाले सट सेट mdh याद कर ल बिल्कुल भी जल्दबाजी आपको नहीं करनी क्या है सो बिल्या यानि वेक्ति कितने काम कर रहे हैं सो बताया था ना कर कर रही है सो दिन काम कर रही है सो चुह मारती सोरे मारा क्या और काम को नीचे लिखेंगे बते में इस बात को नोट कर ले न यहां पर घंटे नहीं दिये गए हैं, तो घंटे नहीं लिखेंगे, ये एच वाला नहीं लिखेंगे, बडाबर में दूसरी दरफ क्या है, चार विलिया, चार चुहे, चार चुहे क्या हो गए, उनका काम हो गया, वो आएगा बटे में, गुना में मत कर देना, कितने दिन में मारेगी, आप से दिन पूछा है, तो यारी डी का मान आपको निकालना है, क्या ही बात सभी को समझ में आ गई, देखे, चुहे मारना उनका काम है, तो काम को हम बटे में लिखेंगे, नीचे वाले इसे में, चार विलिया, चार चुहे, अभी यह मत कर देना, चार गुना, चार बटे, डबलू ट बस निकाल दो, सो से सो कैंसल हो गया, चार से कैंसल हो गया, डी ब्राबर कितना हो जाएगा आपका, हंड्रड, कितने दिन में मारेगी, सो दिन में मारेगी, तो क्या हो जाएगा, चार आपका यहाँ पर क्रेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्या यह बात सभी को समझ में ऐसे आपको sol करना है, बस sol करने की trick आप समझ लो, sol तो आप कर दोगे, हो सकता है, sol करते से मेरे से कोई mistake हो जाए, क्योंकि मैं जल्दबाजी में कर रहा हूँ, जल्दी जल्दी आपको सिखा रहा हूँ, लेकिन आपको गलते नहीं करनी, आपको क्या है, आपको type को सीखना है, कैसे type है, और उसको समझ के ही आपको sol करना है, ठीक है, ये वाली type देखो, ये वाली type में पूछा जाता है, कि कौन कितना भाग सेस रह गया है, दो तरीके से पूछा जाएगा, या तो पूछा जाएगा कितने भाग हो गया है काम का, या पूछा जाएगा कितना भाग सेस तो इसमें क्या पूछा है, कितना बाद सेस रह गया है, देखो, एक कारिया 20 दिन में, तो जैसे बोला लिख देते हैं, एक कारिया को 20 दिन में करता है, बी कारिया को कितने दिन में करता है, 40 दिन में करता है, दोनों मिलकर 5 दिन काम करते हैं, तो सबसे पहले क्या निकालते है क्या निकलते हैं ? सभी को पता है गे nih, काम करने कीया चंता निकल की कैब स्थी निकल के आगी , यह अपना लिकल कि आगया कितना काम हमारी पास है यह यदि वह मिलकर पास दिन study करें एक दिन में कितना काम करते हैं दोनों मिलकर 6 अभी च्यार ये कर रहा है दो ये कर रहा है तो कितना काम कर रहे हैं 6 कितने दिन काम करते हैं 5 दिन तो कितना काम करेंगे 30 काम वो कर देंगे कुल काम 80 है उसमें से 30 उन्होंने कर दिया तो कितना काम बच गया 50 काम बच गया 80 काम था कुल उसमें से 30 उन्होंने कर दिया तो कितना काम बच गया 50 काम बच गया अब आप से पूछा है तो उस कार्य का कितना भाग सेस रह जाता है कितना भाग सेस रह जाता है कितना बच गया 50 कितने में से 80 में से 0 से 0 कैंशल कितना आ गया पांच बटे 8 बाग क्या रह गया सेस रह गया option number 1 यहां पे सही answer हो जाएगा ठीक है लेकिन हो सकता है examiner आपसे ये पूछ ले कि उस कारिये का कितना भाग हो चुका है तो हो चुका पूछेगा तो कितना काम हो चुका है 30 काम तो हम लिखेंगे 30 काम हो चुका है कितने में से 80 में से तो 30 बटे 80 लिखेंगे 0 से 0 कैंशल तब आपका answer हो जाता कि 3 बटे 8 काम क्या है हो चुका है, हो चुका पूछेगा, तो उपर हम लिखेगे जो काम हमने कर दिया, अगर जो सेस बचा हुआ पूछेगा, तो बचे हुए काम को उपर लिखेगे, और टोटल काम को नीची लिखेगे, क्या यह बात सभी को समझ में आगी, आसा करता हूँ सभी का का यह वाला देखिए क्या है? कि एक किसी काम को 20 दिन में, B 15 दिन में, C किसाइता से उट 5 दिन में समाप कर देते हैं, C अकेला कितने दिन में करेगा? यह वाली टाइट भी आपके प्पर ने पूछी जाती है दोस्तों क्योंकि सभी का अलग अलग दिया जाता है और फिर किसी की साहिता से काम को पूरा करवा लिया जाता है तो क्या है एक किसी काम को कितने दिन में करता है बीस दिन में उसके बाद क्या है बी कितने दिन में करता है पंदरे दिन में उसके बाद क्या कर कर लेते हैं वे का मतलब पहले दो थे वो भी और शी भी आ गया है वो कितने दिन में कर लेते हैं पांच दन में अब लिकालो यह आगया सैट बीस तीए सैट पंदरा चोके सैट और बारह पंजे सैट अब तो आसान मन गया बस यह जो जिसने इसको लिख लिया आंस्वर अपन पांच अब आप से पूछा आए कि शीअ केला速 से कितने दिन में करेंगा एक दिन में जो पांच काम करता है लेना है या आपको यहाँ पर पांच के स्थान पर और कुछ दे देगा ताकि एलस्यम निकालने में आपको थोड़ी दिक्कत आ जाए वरना यह टाइप आएगी आपके पेपर में तो आप आप आसानी से सोल कर दोगे बस एलस्यम निकालने पर फोकस कर लेना बाकि सारी ठीक है अब चलते हैं अगली टाइप पर यह वाली टाइप देखिए यह टाइप पहले नहीं पूछी जाते थी ठीक है लेकिन यह 2017 के बाद में पूछी जाने लगी है तो हो सकता है आपके पेपर में आ जाए और आई भी हुई होगी तो देख लो पहले इस टाइप को क्य हमने बोला है ना कि एक भी कृष्षिंज ऐसा नहीं होना चाहिए एक भी टाइप ऐसे नहीं होनी चाहिए जो हमने ना करवाई हो और आपके वेपर में आ जाए देखो क्या है ध्यान से देखना पहले करवा भी चुका हूँ सेम क्यूशन कि पर मौद ने नो दिन में एक का का एक वटे चार भाग पूरा किया, नो दिन में कितना किया एक वटे चार, तो इसके लिए मैंने क्या बताया था, इसका मतलब है कि एक हिस्सा किया है उसने नो दिन में, पूरा काम कितना है चार, तो एक काम नो दिन में करता है, तो चार काम कितने दिन में करेगा, छत्तिस दिन में कर सकता है, क्या ही बात समझ में आई, नहीं समझ में आई फिर से देख लो कि नो दिन में काम का एक बटे च्यार भाग कर रहा है, यानि चोथा इस्सा कर रहा है, चोथा इस्सा नो दिन में करता है, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा, नो चोगे में उनको दिक्कत आती है आप देखो क्या है कि शरोज बचा हुआ काम कर रहा है यानि कुल काम तो एक था ना उसमें से एक बटे च्यार भाग किस ने कर दिया परबोध ने तो कितना बच गया तीन बटे च्यार अब यह मत बोला सरी कैसे आ गया आप इसका एलशेम लो आपक दिन में कर रहा है यानि तीन बटे च्यार को वो 27 दिन में कर रहा है तो मैंने क्या बताय था कि यह वाला उपर वाले के लिए होता है तीन भाग 27 दिन में कर रहा है एक भाग 9 दिन में करेगा और पूरा काम क्या है चार भाग तो यह कितने दिन में करेगा यह भी उस काम को 36 दिन में ही पूरा कर रहा होगा तो सरोज भी 36 दिन में पूरा कर रहा है अब क्या पूछा है कि दोनों मिलकर यह काम कितने दिन में पूरा कर सकते हैं अब LCM ले लो LCM आएगा 36 इधर से एक इधर से एक दोनों एक दिन में कितना काम करते हैं वीडियो को थोड़ा बैक करके दुबारा देख लेना सिम्पल है इसमें कुछ भी नहीं है बस इस बात को नोट कर ले ना एक बटे चार है तो उपर वाले के लिए होगा जैसे यह वाला हमेशा उपर वाले के लिए था कि तीन बराबर 27 है एक बराबर नोग तो टोटल काम की कुन सा होता है जो हम बटे में लिख रहे होता है वो होता है टोटल तो एक बराबर नो है तो च्यार बराबर सब्सक्राइब सिंपल निकल गया ठीक है तो यह टाइप भी अभी आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट बन चुकी है आगे चलिए अगले कि शुन्स पर चलते हैं यह वाली टाइप सोल करने की कोशिश कर यह क्या है कि ए और भी एक साथ पंदरे दिन एक काम को करते हैं एक एला काम करते हुए बीज दिन में पूरा कर सकता है बी को अकेले उस काम का आधा भाग करने में कितना समय लगा किया आप नहीं निकाल सकते हो तो क्योंकि language बदल के दी जाती है simple सी बात है जो student language को नहीं समझ पाएगा आज के समय में वो questions को solve नहीं कर पाएगा देखे type उनको समझ में आगी solution उनको निकालना आता है लेकि paper में जो language लिखी हुई होती है अगर वो उसको नहीं समझेगा उसको दिक्कत हो जाएगी तो यहाँ पर देखो क्या है कि A और B 15 दिन में कर सकते है जब पता है कि A और B 15 दिन में कर सकते है उसके बाद A का दिया हुआ है A 20 दिन में कर सकता है तो B अकेले उस काम का आधा बाग नहीं जो total काम होगा का उसका अधा भागी तो करना है क्या नहीं निकाल सकते किपा है इदर से करो 거야 तीन जितना हो गए लेकिन यहां पर श्टूडेंट गलती क्या करते हैं उसमें मैं आपको बता देता हो किस्षंस बिलकुल से शिंपल है लेकिन स्टूडेंट की यहाँ पर जो गलतियां होती है जिसकी वज़े से पेपर में पूछा जाता है वो है कि यह वाले पार्ट को वो पूरा नहीं पढ़ते हैं क्यों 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 वो सोचते हैं कि A B का दिया हुआ है, A का दिया हुआ है, और पूछा है, B अकेले उस काम को किते दिन में पोरा करेगा, क्योंकि पढ़ लेते हैं, B अकेले, तो वो आंस्वर निकाल देते हैं, लेकिन किश्चंस की, मैथ के किश्चंस की आपको लास्ट लाइन तक अच्छे पढ़ना है, क्योंकि इसमें बोला जाता है, कि B को अकेले, उस काम का आधा भाग, पूरे काम के बारे में नहीं पूछा गया, देखें, अप्शन पहले में ही स्याइट आंस्वर दिया गया है, क्योंकि लोग पूरे को करते हैं, और एक की कैपेस्टी से स्याइट दिनी आ आंस्वर निकलता है और वो सोचते हैं हमारा आंस्वर सही निकल गया विल्कुल भी नहीं गलत है जो पूछा गया है उस पे आपको फोकस करना है कि आदा भाग पूछा जाता है या पूरा भाग पूछा जाता है जो भी आप से पूछा गया है उसको अच्छे से फोकस करना ह ठीक है चलो आप चलते हैं अगले टाइप पत हो यह वाला अगले टाइप है कि क्या है कि 6 गंटरश कारे कर Himselfर तैनल को 24 दिन में पूरा कर सकता है कारे 28 दिन में समापत करने के लिए उसे पर दिन कितने घंटह क्या करना हो तोधमे तो एक ही है, क्योंकि रमन के बात की गए, ये तो अकेला हो गया, M मैं D कितने है, 24 दिन, H कितना है, 26, उसके बाद क्या है, आटाराप दिनों में समाप्ट करना है, अब उसको अठाराप करना है, यानि उसको h2 निकालना है, अब इदर लिख लो वो ही बात है, 6 की 18 तीड़ अंठे 24, कितना जाएगा 8 गंटे, पहले वो कर रहा था 6 गंटे काम, अब उसको कितना करना पड़ेगा 8 गंटे, क्यों, क्योंकि वो पहले 24 दिनों में पूरा कर रहा था, अब उसको 18 दिनों में simply और जो जिसको ऐसे नहीं समझ में है न भाई ये ऐसे है 24 गुना अच्छा है बराबर 18 गुना में अच्छा है तो ये 18 इसके नीचे आ गया इसलिए अच्छा निकाल दिया यानि कि कितने घंटे काम करेगा बात समझ में आगे तो ये ऐसे है नहीं समझ में आया थो आगे चलो ये वाला देखो इसको ट्राइ करो कि एक कारे को 20 दिन में कर सकता है बी 12 दिन में कर सकता है बीने के ओल 9 दिन तक कारे किया उसके बाद से इस कारे को भाई एक को ही वेक्ति होता है कारे छोड़ के चला जाता है दूसरा वेक्ति उसको पूरा कर रहा होता है तो ये टाइप आप जानते हो हम पाइसा से जो टाइम एंड वरक से पूछी जाती है तो देखे क्या है बिलकुल सिंपल है यह भी क्योंकि हमने बहुत बार किया है एभी इस दिन में भी उसी कार्य को कितने दिन में करता है बारह दिन में ठीक है तो बस पहले निकाल लो यहां से आ गया तीन और यहां से आ गया पांच यह इनकी काम करने की समता निकल के आगी अब क्या बोला कि बी ने वह कार्य केवल नो दिन तक किया तो बी कर रहा है नो दिन तक बी एक दिन में कितना काम करता है पांच तो नो दिन में ओ कितना काम कर देगा पैतालिस काम कुल काम तो सैट उस से 45 उसने कर दिया तो काम कितना बच गया 15 काम बच गया उसके बाद क्या है कि एस इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा एक दिन में तीन काम करता है तो 15 काम कितने दिन में कर देगा पांच दिन में अब यह कुशन से बेलकुल सिंपल था लेकिन टाइप है वह सिंपल नह में जो इनके best level के questions होंगे वो मैं आपको करवा रहा होंगा ठीक है प्रक्ति सैट आएगा आपका उसमें best level के सारी चीजे में करवा रहा होंगा अभी type समझ लो जो यह स्रीज है इसमें मैं आपको type बताते हो चलूँगा कि इस इस type से आता है और जो प्रक्ति सैट इसी के कैसे आ जाता है इंक्रीज हो के तो वो चीजे हम यहां पर clear कर रहे होंगे यह वाला देखो दूसरा है उसी type का है कि एक कारे को 18 दिन में बी 15 दिन में कर रहा है ठीक है अब इसका पहले LCM निकाल लो तो 90 हो गया यह हो गया 6 और यह हो गया 5 ठीक है तो बी ने वह दस दिनों तक कारे करके छोड़ दिया अभी दस दिन तक कर रहा है तो मतलब कितने अशायच काम कर दिया उसने तुटीश काम बच गया अब यह केला से इस कार्य कितने दिन में कर देगा 6 दिन में कर देगा लेकिन यहां पर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कार्य को समाप्त होने में कितने दिन का समय लगा तो उसके लिए 10 दिन इसने कार्य किया वो भी आप जोड़ोगे इसके अलावा जो एने कार्य किया है उसको भी आप जोड रखना ऐसे भी आपके एक्जाम में questions पूछे जा सकते हैं अगे देखिए 18 लड़के एक कारे को 24 दिन में पूरा कर सकते हैं तो शेस कारे को पूरा करने में कितना दिल लगेगा देखिए ये दोस्तों M.D.H. मसाले वाले से ही शोल होगा, लेकिन ये क्या है, क्यूशन्स का language, level, सब कुछ increase करके आप से पूछा जाता है, ठीक है, तो देखे, 18 लड़के 24 दिन में पूरा कर सकते हैं, 18 लड़के हैं, किसी काम को 24 दिन में पूरा कर सकते हैं, लेकिन 6 लड़के 12 दिन के पस्चात क कारे छोड़के चले जाते हैं, इसका मतलब क्या है, कि 12 दिन तो उन्होंने काम किया है, संपल सी बात है न, कि 12 दिन तो उन्होंने सभी ने काम किया है, इसका मतलब जो 18 लड़के थे, उन्होंने 12 दिन तो काम किया ही है, तो यहाँ पर पूल कारे कितना था, इसको जोड़ लो तो कितना हो जाएगा बाई कुल काम था 432 ठीक है कुल काम कितना 432 था कर लो उसमें से आठारे लड़कों ने कितने दिन का रही किया बारे दिन कारीक किया तो 18 लड़कों ने 12 दिन कारिय किया है, इसका मतलब उन्होंने कितना कारिय किया है, 180 और 36 ऐना कितना काम किया है, 216 काम उन्होंने कर दिया, बात समझ में आगी, ठीक है, 18 लड़कों ने 12 दिन तक काम किया 216 काम कर दिया कि कोई दिक्कत नहीं है उसके बाद देखे क्या है कि 6 लड़के 12 दिन के बाद चले गई अब क्या हुआ कि 6 लड़के चले गई है कोई दिक्कत नहीं है 6 लड़के चले गई है तो कितने लड़के बचे अब आपके पास पहल अब भाई आदा काम हो चुका है ना, 432 काम था, उसका 216 हो चुका है, तो कितना बचा है, 216 काम ही तो बचा है, और उसको लड़के कितने करने वाले है, 12 लड़के करने वाले है, तो 12 एकम 12, उसके बाद कितना बच गया, 9, और 12, 96, तो कितना दिन का समय लगेगा, 18 दिन का स सिंपल सा है और एक त्रिक आपको बताता हूं यह तो वह ऐसे हो गया अब स्पीड कैसे बनाओगे जब आपको पता है 18 लड़के 24 दिन में कर रहे हैं तो 18 लड़के 12 दिन काम करेंगे इसका मतलब आदा काम कर देंगे अब बच्छा हुआ आदा काम आदा काम को 12 दिन में हो जाना चीए था लेकिन अभी लड़के कितने है 12 लड़के हैं तो जब 12 लड़के जब 18 लड़के 12 दिन में आदे काम को कर रहे थे तो बार्य लड़के काम आदे काम को पूरा करने में कितना दिन लगेगा अठारे अरे नहीं समझे मैं आपको बताता हूं यह 216 काम हुआ कि क्या था कि 12 तक किया, तो 18 लड़कों ने 12 में काम कर दिया आदा, तो अब इधर 12 लड़के ऊगहए तो इधर क्या हो जाएंगे आठारा दिन हो जाएंगे तो डारेक्ट आप ऐसे भी इसका अंसर कर सकते हो ठीक है दोस्तों इसकी दो टाइप बच चुकी है वो दो टाइप एक वीडियो बना दूगा सफेसल क्योंकि वो दो टाइप बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है उनके स टक आये होंगे मुझे पता है लेकिन मैं चाहता हूं कि हर एक स्टूडेंट तक जो भी मैं क्लास डालू जो भी इंपोर्टेंट क्यूशन डालू हर एक स्टूडेंट तक वो पहुँचे तो इसलिए वो इवनिंग में मिल जाएगा जिसमें आपको तीन क्यूशन देखने से उसको पेपर में आता है तब हम सोल कर रहे होते हैं और एक बात और इंपोर्टेंट सभी स्टूडेंट ध्या रख लेना अपनी तबियत का ख्याल रखना वना तबियत खराब हो जाएगी बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी मैं सहन कर रहा हूं मुझे भी पता है तो मिलते हैं अगली क्लास में आज इवनिंग में जो तीन क्रिशन्स या चार क्रिशन्स आपको देखने के लिए मिलेंगे उसको देखना मत बोलना क्योंकि वो टाइप भी आपके पेपर में आती है थैंकी